हेलो बच्चों, BPSC विद्यापीठ में आप सभी का स्वागत है और विद्यापीठ अभी लगातार इकोनमिक्स में बाजार से सम्मंधित विभिन प्रकारों की चर्चा कर रहा है और पिछले दो वीडियो में बाजार से संबंधित बहुत सारे प्रमुख प्रकारों की चर्चा की गई और इस करम में आज अंतिम रोप से हम लोग बाजार के तीन प्रकार की चर्चा करेंगे जहां काफी questions पूछे जाते हैं जिनमें एक है एक क्रियता अधिकार मोनोपसोने दूसरा है क्रियता विक्रियता बाजार और तीसरा है क्रियता बाजार सेलर्ज एंड बायर्ज बार के लिए देखी बच्चा लोग ऐसा है कि हम लोगोंने बाजार में बाजार के बारे में पढ़ा है जिनमें एक मोनोपोली के बारे में पढ़ा है एक डिवोपोली के बारे में पढ़ा है और एक ओलिगोपोली के बारे में पढ़ा है और मोनोपोली डिवोपोली ओलिगोपोली का निर जब विक्रेता अथवा कंपनियों की संख्या एक हो तो मोनोपोली दो हो तो डिवोपोली दो से कुछ अधिक परम तो बहुत अधिक नहीं हो तो अलिगोपोली और मोनोट सोणी का नेरधारम तब होता है जब बाजार में किसी स्रम सक्ती का खरीदार कोई एक ही कमपनी अत्मा फर्म होता है तो बाजार की वह इस्थिती जिसमें किसी स्रम सक्ती का किसी खास शेतर में जब स्रम सक्ती का खरीदार कोई एक ही कमपनी अत्मा फर्म हो उसे एक ग्रित अधिकार या अंग्रेजी में मोनो पसोनी कहते हैं अब जैसे मान लिजे कि कोई एरिया है उस एरिया में जितने मिश्रमिक हैं उनको नियोपीद करने वाली यायनि उनको रूजगार देने वाली केवल एक ही कंपनी है तो श्रम सक्ति की खरिदार केवल एक ही कमपनी अफ़र में है तो ऐसे इस्थिति में क्या होगा कि श्रमिकों की सामुहिक सौदेवाजी की सक्ति कमजोर हो जाएगी क्योंकि जब भी श्रमिक के पास आप्शन होता है कि ये कमपनी नहीं तो ये कमपनी है ना तो वो श्रुदेवाजी करते हैं और अपने लिए अधिक साधिक पास्रमिक के निर्धारन का प्रयास करते हैं कि भाई हमको अधिक पास्रमिक मिले कमपनी की तरब से और कमपनी भी मजबूर है क्योंकि कमपनी को मालूम है कि कोई दूसरी कमपनी है option group में अगर हम नहीं देंगे तो वो देना शुरू कर देगे तो साड़े स्रमिक वहाँ चले जाएंगे लेकिन अगर किसी छेत्र में स्रम सक्ति के खरिदार केवर एक ही कंपनी अफ़र्व हो तो वहाँ स्रमिक सौदेवाजी नहीं कर सकते क्योंकि मजबूरी है उनको रोजगार मिलेगा तो केवर एक ही कंपनी में तो ऐसे स्थिति में स्रमिकों के सौदेवाजी बारगीनी या सामुहिक सौदेवाजी जिसको कलेक्टिव बारगीनी कहता है कि सक्ति कमजोर होती है और स्रमिकों को कितना पारिश्रमिक मिलेगा इसका निर्धारन में केंद्रिय भूमी का या प्रबल भूमी का खरीदार कमपनी की होती है इसलिए इसका नाम ही है एक क्रेताधिकार तो एक क्रेताधिकार वह दसा जब किसी खास छेतर में किसी श्रम सक्ती की खरिदार कोई एक ही कंपनी अत्मा फर्म हो तो उसे एक करिता अधिकार कहते हैं इसके बाद आगे है विक्रेता एक करिता बाजार देखें नाम पर ही असपस्त है विक्रेता बाजार बाजार की वह दसा जिसमें विक्रेता मजबूत इस्थिति में हो बेचने वाला मजबूत इस्थिति में हो तो विक्रेता बाजार और बाजार की वह दसा जिसमें क्रेता यानि खरिदने वाला मजबूत हो उसे क्रेता बाजार कहेंगे अब सवाल है कि यहां बाजार के तो दो ही पाक्स हैं करेता और विकरेता और दोनों के मिच प्रतियोगिता होती रहती है कि दोनों के उद्दे से अलग होते हैं विकरेता के उद्दे से होता है अधिक से अधिक मुल ले ले और कम से कम बस्तू दें क्रेता का उद्धे से थीक इसके opposite होता है कि कम से कम मुल्य दे, अधी से अधीक बस्तू लेने तो दोनों कमें इज प्रतियोगिता होती है और इसी प्रतियोगिता के आधार पर बस्तू के मुल्य का निर्धारन होता है तो बाजार की वह दसा जिसमें विक्रेता मजबूत हो उसे विक्रेता बाजार कहते हैं तो विक्रेता मजबूत हो मतलब क्या तो बाजार में जो दोनों के बीच कॉम्पटिशन होता है उसमें अगर विक्रेता जीत गया तो विक्रेता मजबूत है और थाथ कॉम्पटिशन क तो जब बस्तु के मुल्य के निर्धारन में विक्रिता बेचने बाली की भूमी का प्रबर हो, यानि बेचने बारा जितना चाहे वाशा मुल्य लेले और क्रिता की भूमी का गौन हो, यानि क्रिता का कोई इंपोर्टेंस नहीं हो, बेचने बारा अपने अनुसार बस्तु के मुलिकार निर्धार करवाले जितना मुलिकार वसूर ले तो विक्रेता मजबूत इस चीदि में है तो इसी को कहते हैं विक्रेता बाजार तो बाजार की वह दसा जिसमें विक्रेता यानि बेशने बाला मजबूत हो अर्थात बस्तु के मुलिकार निर्धार अपनी एक्षा के अभुसार करवाले तो उसे विक्रिता बाजार कहते हैं और ऐसा कब होगा ऐसा तब होगा जब किसी बस्तु की आप पूर्ती सप्लाई उसकी मांग की तुर्णा में कम हो तब इस विक्रिता बाजबूत होगा समझ जैसे एक्जाम पढ़ लेते हैं कि जब बाजार में नहीं ने कोभी आती है गोभी तो गोभी जैसे अब बाजार में खड़िदेगे गोभी कैसे है तो 80 रुपे है 80 रुपे जोड़ा या एक फिस आप कहते हैं भाई महाँगा है कुछ कम किजि तो नहीं है देना हो तो लिजे दे जाएए तो इस काल में मज्मूर हो करके उतनाहिमें खड़िता है क्योंकि उस जब नहीं ने गोभी आती है बाजार में तो गोभी का सप्लाइब होता है तो जब भाजार में किसी बस्ति का सप्लाई बहुत कम हो आपपूरती बहुत कम हो और उसका भीमांड जएदा हो तो ऐसे स्थिति में विक्रिता जो चाहेगा उसके अंसार मुल्य का निर्धारन करवालेगा और क्रिता से मुल्य को असूर लेगा तो बाजार की वह दसा जिसमें विक्रिता यानि बेचने बाला मजबूत स्थिति में हो बस्तु के मुल्य का निर्धारन अपने उन्षार करवा ले और बस्तु के मुल्य के निर्धारन में विक्रिता की भूमी का गोण हो या नगन्य हो तो इसे कहते हैं विक्रिता बाजार तो विक्रिता मजबूत है तो विक्रिता बाजार और मजबूत है का अर्थ क्या हुआ कि बस्तू के मुल्य करने दान वो अपने उसार करवा ले रहा है और ऐसा तब होता है जब मार्केट में किसी बस्तू अथवा सेवा का जितना डिमांड है उससे बहुत कम सप्लाई है इसलिसका नाम परा है विक्रेता बाजार और क्रेता बाजार विक्रेता बाजार के ठीक विप्रित इस्थिती को बताता है अब इसमें क्या होता है कि विक्रेता बस्तू के मुल्य का निर्धार अपने उसार करवा लेता है क्रेता यानि खरिदार बस्तू के मुल्य का निर्धार अपने उसार करवा लेता है बस्तु के मुल्य के निर्धारों में बेचने बार यानि विक्रिता की भूमिका गौन हो जाती है और आप समझ सकते हैं कैसा तभी हो सकता है जब बस्तु की आपोर्ती यानि शप्लाई उसके मांग अर्थाथ दिमांड की तुर्णा में कम हो अब जैसे देखे गौभी का एक्जामपल हम लोग लिए तो नया नया जब गौभी आता है बाजार में तो दिमांड ज़्यादा सप्लाई का तो विक्रिता अपने अनुशार बस्तु के मुल्य करने दान करवा लेता है जब गौभी का पूरा सप्लाई हो जाता है और मने बहुत ज़्यादा जिमांड उसका घरता जाता है और सप्लाई बहुत ज़्यादा हो जाता है तो वहां पर जाकर कि क्या होता है कि वहां पर खाड़ीदार मजबूत हो जाता है क्रेता पूस्टाब है गौभी कैसे तो द बेचने बाला विक्रेता मजबूत हो गया और अपने अंसार मुल्य का निधारन करवा लिया और दूसरी स्थिती में क्या हुआ उसी गोभी के मुल्य के निधारन में फिर करेता खरीदार की भूमी का प्रबल हो गई बेचने बाली की नहीं रही ऐसा क्यों हुआ यह सारा खे कहते हैं सेलर्ज मार्किट और ऐसा तब होगा जब किसी बसतु अथवस्यवा की आप पूर्ती उसके डिमांड के कॉंपनीजन में कम हो और इसके ठीक विप्रिति श्थिती जब बसतु की आप पूर्ती जादा हो और दिमांड कम हो तो बसतु के मुल्य की निधारन में क्र प्रभल हो जाती है। इस दिर इसका नाम पड़ा। कृइता बाजार। जो विकृता बाजार के ठीक भीप्रिधर स्थेटिção को बताता है। तो आज हम लोगों ने मोनोप सोनी, एक कृइता अधीकार। और विकृता तथा बाजार के बारे में समझा। विश्वास है। कि विद्यापीट का कॉंटेंट आपको अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगता हो कॉंटेंट तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें वीदियो को लाइक और शेयर करें और फिर इसी प्रकार को क्योगी सामगरी को लोकर विद्यापीट उपस्तित होगा तब तक के ल